हाय, एक नई शुरुआत और एक नए वीडियो के साथ मैं लेकर आया हूँ एक Floor Based Puzzle। वैसे तो पजल के क्वेश्चन की कोई सीमा नहीं, पर एग्ज़ाम में हमें वो तरीका अपनाना चाहिए जिससे उत्तर पर हम सटीक पहुँचें। ये शुरुआत बस उस सटीक सोच पर पहुँचने की है। हर वीडियो में मैं आपको ऐसी ही सोच देता रहूँगा जो आपके प्रश्नों को कभी भी गलत नहीं कराएगी। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं ये क्वेश्चन। ये क्वेश्चन मैं चाहूँगा कि आप एक बार वीडियो को पॉज करके पढ़ लें और उसे खुद से बनाने की कोशिश करें, ताकि जो मैं अप्रोच बताऊँगा आप उसे देखेंगे और समझेंगे कि क्या आपका अप्रोच अच्छा था या मेरे अप्रोच से आपको कम समय लग रहा है। तो उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो पॉज करके इसे पढ़ लिया होगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ क्वेश्चन में लिखा हुआ है, there are seven persons, there are seven friends E G K L M P and X. They live on seven different floors of a building. Lowermost floor is number 1 and topmost floor is numbered 7. Also they like, uh, different beverages, that is cold drink, mojito, etc. ये सब लिखा हुआ है और उसके बाद कंडीशंस दी हुई है। तो हमारा कहने का मतलब है कि यहाँ पे एक बिल्डिंग है जिसमें, अ, फ्लोर बेस्ड, अ, है ये पजल, जिसमें बिल्डिंग दी हुई है और जिसमें सभी फ्लोर का नंबर दिया हुआ है 1 से लेकर 7 तक, और जितने भी लोग रहते हैं वो अलग-अलग बेवरेजेज लाइक करते हैं। तो हमारी ज़रूरत यहाँ पे सबसे पहले ये है कि हम एक टेबल बना लें जिसमें यहाँ पे साफ-साफ मेंशन है कि लोअर मोस्ट फ्लोर जो कि नंबर 1 है उसके ऊपर 2 3 ऐसे करके ये 7 तक जाता है, जो कि यहाँ पे साफ-साफ मेंशन है। तो इसके बाद इसमें कहा गया है कि इन लोगों को अलग-अलग बेवरेजेज पसंद है, तो हमने बेवरेजेज का कॉलम बना लिया और ये है पर्सन्स का कॉलम। इस तरह से हमने ये बना लिया। एग्ज़ाम में हम लोग इतनी कलाकारी नहीं दिखाने वाले, वहाँ तो हम सीधा एक इस तरह से लाइन खींचेंगे और इस तरह का हम लोग बनाएँगे जहाँ पे नंबर और पर्सन और बेवरेजेज के बारे में सीधा सा लिखा रहेगा। तो हम लोग उसी पे, अ, फोकस करेंगे। अ, ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कंडीशंस क्या-क्या दिया हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है E likes tea and P like juice. देखिए, मेरे अप्रोच का सीधा सा मतलब ये है कि यहाँ पे जितने भी कंडीशन दिए हुए हैं, अगर आपको लगता है कि ये डेफिनेट कंडीशन है, डेफिनेट कंडीशन का मतलब कि आपको इसे पढ़ने के बाद ही अगर ये लगता है कि आप इसे इस जगह पे फिट कर सकते हैं तो आप इसे ज़रूर यहाँ पे फिक्स कीजिए। लेकिन अगर आपके पास पॉसिबल केसेस हैं, यानी आपको ये नहीं पता कि ये एक जगह हो सकता है या दो जगह या तीन जगह, यानी आपके पास कोई भी फिक्स पोजीशन नहीं है, तो आप इसे हमेशा एक कंडीशन के फॉर्म में लिखें और ये कंडीशन के फॉर्म में लिखना ही आपके समय को बचाएगा। अंत में आप देखेंगे कि इस तरह से लिखने से आपको क्या-क्या फ़ायदे हैं।
यहाँ पे लिखा हुआ है E likes tea and P likes juice. हमें नहीं पता इतने जगह में से वो कहाँ बैठेगा, तो इसे हमने एक कंडीशन के फॉर्म में लिख दिया, E likes tea P like juice, ठीक है। इसके बाद लिखा हुआ है कि L lives immediately below the one who likes green tea and he likes coffee. देखिए ये जो फुल स्टॉप यहाँ से शुरू होता है और यहाँ पे ख़त्म, यहाँ पे थोड़ा सा लंबा स्टेटमेंट है। लंबे स्टेटमेंट को पढ़ने के लिए थोड़ा सा आप पॉज लेकर के इसे पढ़िए। ऐसा ज़रूरी नहीं एग्जाम में कि आप इसे एक सांस में ही पूरा पढ़ दो, क्योंकि थोड़ा सा एग्जाम के प्रेशर की वजह से हो सकता है आप कुछ डेटा मिस कर जाओ। तो सबसे पहले ये पढ़ते हैं, L lives immediately below the one. इसका मतलब एल किसी के इमीडिएटली बिलो में है, यानी ये समझ में आया कि एल के इमीडिएटली ऊपर में एक पर्सन है जिसको कह रहा है कि वो green tea, who likes green tea and he likes coffee. तो यानी immediately below the one who likes green tea, यानी ये एल जो है वो एक ऐसे पर्सन के इमीडिएटली बिलो है जिसे ग्रीन टी पसंद है। तो यहाँ हमने इसे ग्रीन से डिनोट कर दिया, आप इसे समझने के लिए ग्रीन टी यहाँ लिख दिए। And he likes coffee, he and के बाद ही लिखा हुआ है, ये किसको डिनोट कर रहा है? यहाँ पे अगर हम स्टेटमेंट को पढ़ेंगे तो ये एंड he likes coffee, यानी ये सीधा सीधा फर्स्ट पर्सन को डिनोट कर रहा है। देखिए एंड और हु का जो कंफ्यूजन होता है वो काफ़ी लोगों को होता है। यहाँ पे मैं एक बात क्लियर कर दूं कि L lives immediately below the one who likes green tea, यानी यहाँ पे जो लिखा हुआ है L lives immediately below the one who likes green tea, यानी ये यहाँ सीधा who object को रिप्रेजेंट कर रहा, क्योंकि यहाँ वन के बाद में हु लिखा हुआ है, यानी ये हमेशा ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करता है और एंड जो होता है वो सब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करता है। तो इस पूरे स्टेटमेंट का जो सब्जेक्ट है वो है एल। तो एल के बारे में बात हो रही थी तो वो ग्रीन, वो है कॉफ़ी पसंद करने वाला। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि L lives on odd number floor and likes mojito, यानी एक्स के बारे में है कि एक्स ऑड नंबर फ्लोर पे है और एक्स को मोजिटो पसंद है। इसे भी मैंने कंडीशन के रूप में लिख लिया, हमें नहीं पता ये कहाँ पे फिट बैठेगा अभी। उसके बाद आते हैं, देखिए उसके बाद लिखा हुआ है कि G lives on fourth floor. ये एक सफिशिएंट डेटा है जो कि हमें एकदम से फिक्स कर देता है कि जी कहाँ पे बैठ रहा। यहाँ पे साफ साफ लिख दिया कि जी फोर्थ फ्लोर पे है। ये एक डेफिनेट कंडीशन है, इसलिए हमने इसे यहाँ पुट कर दिया। और एंड कहा मैंने जैसा कि ये एक सब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करता है, तो एंड लाइक्स ग्रीन टी, यानी ये जी के बारे में बोल रहा, तो जी जो कि ग्रीन टी पसंद करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद लिखा गया कि E lives just below P.
Sorry just above P, यानी ई जो है वो पी के जस्ट एबव में बैठा हुआ है। तो ये हमने एरो से ऐसा रिप्रेजेंट कर दिया। थोड़ा सा टेढ़ा एरो इसलिए बना है क्योंकि ये जस्ट एबव दिया हुआ है। जस्ट एबव अगर इमीडिएट, जस्ट एबव या इमीडिएट ऐसा वो कोई वर्ड नहीं होता तो हम इसे स्ट्रेट एरो से रिप्रेजेंट करते। ज़रूरी नहीं है कि आप इसे आ, मतलब मेरे कहे अनुसार रिप्रेजेंट करो, आप अपना एक नोटेशन बना लो और उसी को हमेशा यूज करो ताकि आपको खुद में कन्फ्यूजन ना हो। मैं हमेशा इमीडिएट के लिए ये क्रॉस एरो यूज करता हूँ, इसलिए मैंने ये लिखा है। उसके बाद है कि but not on second floor, यानी ई के बारे में कहा गया है कि ये सेकेंड फ्लोर पे नहीं रहता। ठीक है, तो इतनी कंडीशन हमने नोट कर ली। इसके बाद हम आते हैं K lives on odd number floor above fourth floor, यानी के ऑड नंबर फ्लोर पे ये हमने यहाँ पे लिख लिया, और एबव फोर्थ यानी चार के ऊपर ये कहीं पे भी हो सकता है, पाँच छः सात ये तीन जगह है, कहीं पे भी हो सकता है। तो हमने इस, इसे एक स्ट्रेट एरो से रिप्रेजेंट किया क्योंकि ये इमीडिएट नहीं है, इसलिए ये पता चल रहा है कि फोर्थ के ऊपर है के और ये ऑड नंबर पे है, और लिखा हुआ है कि एंड लाइक सूप, एंड फिर से आया है सब्जेक्ट के लिए, यानी एंड यहाँ के को बोल रहा कि ये सूप इसे पसंद है, ये हमने ब्रैकेट में सूप लिख लिया। ठीक है, सबसे अंतिम कंडीशन यहाँ लिखा है P does not lives live on even number floor. P के बारे में लिखा गया है कि पी इवन पे नहीं रहता, तो इसलिए मैंने एक डेफिनेट बनाने के लिए कि इवन नहीं रहता, इसे अच्छा लिखने के लिए हमने लिख दिया कि पी ऑड पे रहता है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आएगा। अब देखिए एग्जाम में क्या होता है कि हमारे पास एक कंप्यूटर स्क्रीन है और एक पेपर होता है, तो हमें तो कंप्यूटर स्क्रीन पे देखना है और पेपर पे लिखना है, लेकिन अगर हम बार-बार क्वेश्चन को पढ़ते रहेंगे तो हमारा टाइम वेस्ट बहुत ज़्यादा होगा और हमारा फोकस भी इससे काफ़ी बढ़ जाता है। तो हमें कंडीशन ऐसी लिखनी है कि हमें क्वेश्चन को, क्वेश्चन की कंडीशन को एक बार लिखा और बस हमें दोबारा क्वेश्चन पे जाने की ज़रूरत नहीं। ये हमारा पूरा क्वेश्चन इस तरह से लिखा जा चुका है, अब बस हमें इसे सॉल्व करना है और सॉल्व किया और हमारे क्वेश्चन ख़त्म। इसके हमें कम से कम पाँच मार्क्स मिलेंगे। तो इसलिए ये Banking Exams में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, क्योंकि अब Banking Exams में तीन से चार पजल आते हैं और सीटिंग अरेंजमेंट मिला करके कभी-कभी इसकी संख्या पाँच भी हो जाती है। तो इस टॉपिक को स्ट्रॉन्ग करना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है। चलिए देखते हैं। और सबसे बड़ी बात कि इस तरीके से लिखने से यहाँ पे जो मैंने कहा कि जो डेफिनेट है उसे यहाँ लिखें, जो डेफिनेट नहीं है उसे कंडीशन के फॉर्म में लिखते रहें, इससे हमें ऑप्शन में जो पॉसिबिलिटी बनती है उसे एलिमिनेट करने में काफ़ी आसानी होगी। ये देखते जाइए आप कैसे। <clears throat> यहाँ पे हम पहुँच गए कि जी जी ग्रीन टी, इसके पीछे वाले स्लाइड पे जाते हैं कि जी ग्रीन टी यहाँ पे फिक्स हो चुका है कि जी और ग्रीन टी है। इतने कंडीशन में हमें अब देखना पड़ेगा कि इसके रिस्पेक्ट में कौन सा कंडीशन मैच खा रहा है। देखिए ग्रीन टी यहाँ मैंने पहले ही लिखा था कि ये ग्रीन टी है और उसके इमीडिएट बिलो में एल कॉफ़ी है, यानी अब ये भी एक डेफिनेट कंडीशन हो गया। जी चूँकि फिक्स हो चुका है, ग्रीन टी फिक्स हो चुका है, तो इसके इमीडिएट बिलो यानी ये फोर्थ फ्लोर पे है तो थर्ड फ्लोर पे हमारा एल कॉफ़ी आ जाएगा। यानी इस कंडीशन का हमने यूज कर लिया। देखिए कितनी तेज़ी से होगा और अब आगे देखते जाइए। इसके बाद लिखा हुआ है जी एल हो गया, ग्रीन टी कॉफ़ी हो गया। अब हमारे पास ये कंडीशंस बची थी। एक्स का हमें पता नहीं, के ऑड सूप फोर्थ फ्लोर पे है, फोर्थ फ्लोर के ऊपर है, ये अभी भी फोर्थ फ्लोर यहाँ से के बाद अभी कोई भी भरी नहीं गई है तो इसके बारे में भी हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। पी के बारे में बस लिखा हुआ कि ये ऑड पे है, ठीक है। ई पी ये थोड़ा देखिए बड़ा कंडीशन है और ई के बारे में और भी कुछ दिया हुआ है कि ई और पी क्या क्या पसंद करते हैं इसके बारे में भी दिया हुआ है। तो इन दोनों कंडीशन को हमें मर्ज करना पड़ेगा। देखिए ई के बारे में पता है कि ये टी पसंद कर रहा है, पी जूस पसंद कर रहा है और बाकी यहाँ सभी फ्लोर चूँकि अभी तक खाली है, हमने कोई डेटा भरा नहीं है, इसलिए हम ऐसा कर सकते हैं कि ई के पी के इमीडिएट ऊपर में ई है और ई सेकेंड फ्लोर पे नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ क्या हम लोग बिठा सकते हैं इसे, ई तो सेकंड फ्लोर पे है ही नहीं, इमीडिएट पी के ऊपर है, तो हम लोग यहाँ पे नहीं बिठा सकते इसे, इन दोनों जगह पे नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। अब हम लोग यहाँ देखेंगे, ये तीन जगह बची हुई है, क्या इन तीन जगह पे कहीं पे भी हम लोग इसे बिठा सकते हैं? ई पी के जस्ट ऊपर है और ई सेकंड पे नहीं है, तो क्या हम लोग इसे इस जगह पे बिठा सकते हैं, ई के ऊपर पी? और एक तीसरा कंडीशन ये भी लिखा हुआ है कि पी ऑड पे है, यानी जब ये इन्हीं तीन जगह से आना है और पी के ऊपर ई को होना है तो ये ऑड तो बस यही पाँच नंबर बचा। तो हमारा जो कंडीशन हमने देखा यहाँ पे, ये इस हिसाब से यहाँ पे पुट हो जाएगा, पी पी के ऊपर ही, और इन लोगों को जो जो पसंद था ये हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया, तो हमारे चार फ्लोर भर चुके हैं। अब हमारे पास कंडीशन है अगला, जो कि लिखा हुआ है फोर्थ फ्लोर के ऊपर के था, ई पी भर चुका था, यानी के बस यहीं आ सकता था, तो ये हमने लगा दिया। अगला कंडीशन है एक्स ऑड पे है जिसे मोजिटो पसंद है, ऑड हमारे पास बस एक ही बचा जो कि फर्स्ट फ्लोर है, तो ये यहाँ पे हमने इसे बिठा दिया। जो बचा हुआ रिमेनिंग है वो एम था जिसे कोल्ड ड्रिंक पसंद है। तो इस तरह से हमने देखा कि ये Floor Based Puzzle को हमने कैसे सॉल्व किया। उम्मीद करता हूँ ये आपको अप्रोच पसंद आया होगा और आप इस तरीके को प्रैक्टिस करेंगे और ढेर सारे क्वेश्चन बनाएंगे ताकि ये अप्रोच आपके दिमाग में क्लियर हो जाए। Thank you.